नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। आज का जो मास्टर कैप्सूल टॉपिक अपना, इस मास्टर कैप्सूल टॉपिक में हम बात करने वाले हैं राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की। देखिए, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग जो है ये यूनिवर्स ऑफ नॉलेज का ही एक टॉपिक है जो अनेक भर्ती परीक्षाओं में जीके के रूप में और पुस्तकालय भर्ती परीक्षा के अंदर जो है वो मुख्य टॉपिक के रूप में पूछा जाता है। दोस्तों, राष्ट्रीय ज्ञान आयोग जो है, इस राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की अपन बात करें तो इसका गठन क्यों किया गया? इसका गठन इसलिए किया गया कि ज्ञान का सर्जन करने के लिए एक संस्थान, एक आयोग जो है, ये कमीशन जो है, ये सरकार के द्वारा बनाया गया। और इस आयोग की अगर अपन बात करें कि इसका मुख्यालय कहाँ है, तो राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का जो मुख्यालय है, ये मुख्यालय नई दिल्ली में स्थापित किया गया। नई दिल्ली में ये मुख्यालय जो है 13 जून सन 2005 को स्थापित किया गया। गठन की अगर आपसे बात पूछता है तो गठन अपना हो जाएगा इसका 13 जून 2005 को। लेकिन 13 जून 2005 को गठन होने के बाद तुरंत ही इस ज्ञान आयोग ने कार्य करना प्रारंभ नहीं किया था। इस राष्ट्रीय ज्ञान आयोग ने कार्य जो प्रारंभ किया था, वर्किंग जो स्टार्ट की थी दोस्तों, वो की थी सन 2006 से। कब से की? 2006 से की। ओके, अध्यक्ष कौन थे? कि जब भी किसी आयोग का गठन होता है तो कोई ना कोई अध्यक्ष होता है, अध्यक्ष स्थापित किया जाता है दोस्तों। तो अध्यक्ष जो इस आयोग के थे वो अध्यक्ष थे सैम पित्रोदा। यानी हम कह सकते हैं कि सैम पित्रोदा की अध्यक्षता में 13 जून 2005 को नई दिल्ली में राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का क्या किया गया? गठन किया गया। सदस्यों की संख्या अगर हम देखें तो अध्यक्ष के अलावा इस राष्ट्रीय ज्ञान आयोग में सात सदस्य थे दोस्तों। तो एक अध्यक्ष और सात अन्य सदस्य जो है वो मिलकर और इस राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का जो गठन करते हैं। हम बात करते हैं कि राष्ट्रीय ज्ञान आयोग के कार्य क्या हैं। तो कार्यों पर अगर अगर अपन चर्चा करें तो राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का कार्य, एक कार्य तो है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी जो प्रयोगशालाएं हैं, इन प्रयोगशालाओं में ज्ञान का सर्जन करना, नवीनतम ज्ञान का संचार करना, नवीनतम बिंदु जो है उनको जोड़ना। साथ में अन्य कार्य में देखें तो कृषि उद्योग क्षेत्र में ज्ञान संग्रहण करना, क्योंकि बढ़ती जनसंख्या को देखते हुए कृषि और उद्योगों की अति आवश्यकता है। तो किस प्रकार से हम कृषि और उद्योगों में नए ज्ञान का सर्जन कर सकते हैं, इसके लिए भी ये राष्ट्रीय ज्ञान आयोग कार्य करता है। अगले कार्य के रूप में हम यहाँ पर देखें तो बौद्धिक संस्थाओं में ज्ञान का सर्जन करना, यह भी इसका कार्य है। और बहुत ही विशेष कार्य दोस्तों कि 21वीं सदी की ज्ञान चुनौतियों का सामना करने हेतु ज्ञान का सर्जन करना, क्योंकि जैसे जैसे समय बढ़ता जा रहा है ठीक है, टाइमिंग जैसे जैसे अपडेट होता जा रहा है दोस्तों, आप लोग देखते जा रहे हैं कि टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा विकसित होती जा रही है, बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है और 21वीं सदी में इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी आ गई है कि उनके ज्ञान को प्राप्त करने के लिए, उनके बारे में जानने के लिए, उनका सुचारू रूप से जो है वो संचालन करने के लिए हमें इसकी आवश्यकता होती है कि हम इस क्षेत्र में ज्ञान सर्जन करें। तो ये ज्ञान सर्जन करने का जो कार्य है ये राष्ट्रीय ज्ञान आयोग का है। तो राष्ट्रीय ज्ञान आयोग बहुत ही महत्वपूर्ण एक आयोग है जो नॉलेज के लिए बहुत ज़्यादा कार्य करता है, ज्ञान के लिए बहुत ज़्यादा कार्य करता है। तो ये था आज का मास्टर कैप्सूल और अगले मास्टर कैप्सूल में चर्चा करेंगे। नमस्कार।